गेम्छो आप में से कितने लोग ये चाहते हैं कि आज का इस सेशन गुजराती में हो आप चाहते हैं क्या नाम है आपका तो हरीश भाई आप ही कर दो मुझे जितनी गुजराती आती थी मैं अल्रडी बोल चुका हूँ गेम्छो मजामा बस तो आज का इस सेशन शुरू करने से पहले मुझे यहाँ स्टेज पर चार वॉलिंटियर्स चाहिए एक मिनट शांत गदा धारी भीम शांत पहले पूरा सुन लो के करना गया है आपको एक मिनट का टाइम मिलेगा और उस एक मिनट के अंदर अंदर आपको कुछ भी बोल करके कुछ भी अजीब अजीब सी हरकते करके यहाँ पर जो ओडियंस बैठी है उसको हसाना है उनको हसाना है अब हाथ उतर ही है यह थोड़ा कम हुए है काफी कम हो गए भीम ने अपनी गदार डाल दी बस हो गया काम आगे और सुन लो अभी यहाँ पर खतम नहीं वाखे आपको यहाँ पर आगर के हसाना है और एक छोटी सी कंडिशन है उसके अंदर कि आपको कोई संता बंता का जोक नहीं सुनाना कोई भी जोक नहीं सुनाना किसी दूसरे का मजाक नहीं उड़ाना खुद का मजाग उड़ाता है खुद के फेलियर्स का खुद की वीकनेसिस का मजाग उड़ाना है यहाँ पर स्टेज पर आ करके और उन चारों में से जिसने भी सबसे ज़्यादा हसाया यहाँ पर जो लोग बैठे हैं उनको उसको एक टॉफी मिलेगी इसको लिखा हुई एक अन्सटॉपइबल कॉमेडियन अवर्ड तु देखते हैं कौन जीता है इस अवर्ड को अब बताएं कोन अना चाहेगा इसके लिए एक आप आजए ही इसको पर गैरेंटे लेटा आप ऐसा सकता हो आप गैरेंटी तेता हो आज़ो, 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 आप आज़े, ये मेरा डिवोर्स कराएगी, लेस्ट गिवा बिग है था और आपनों पूह जाना चाहेगा नाचाहेगा आप 4 वेंसे, I will! You will? Very good, let's give a big hand for. What name are you? Khushpu Let's give a big hand for Khushpu Khushpoo, what do you do? I am housewife for now So you married from house? Your husband is sitting here, where are you? Yes, he is sitting there Actually, he also wanted to come So you are happy today for a change and you will not be able to play into your own they are also being able to play into your own जैसे मेरी वाइप मेरा बड़ा मजाग उड़ाती इह! कि यह आसान है तो ठीक है यह क्या होता है? यह क्या है, जारू खान हो, कॉन होगा बाइप? तो आज आपको इनका नहीं अपना मजाग उड़ाना है, थीक है? कुछ भी अपनी कैसी भी वीकनेसिस का अपनी बेवकुफियों का हर एक इंसान में स्ट्रेंज भी होती है और यह सब क्यों हो रहा है इसके पीछे क्या लॉजिक है क्या मोटेव है मेरा यह मैं यह होने के बाद में आप लोगों को बता हूँ कि इसके पीछे इसका आज के अच्छा कर लिया उसके बाद मैं कुछ भी नहीं बोल पाँगी अच्छा आज आम यह पर आने वाले के मेरे हुस्बन एक्चुली थोड़ा संदीब जी के अगेंस्ट है इसलिए में उनको इधर लेकिया हूँ आज और अगी सुझेंगे जो मैंने कहा है उसके पाद अर अ का लिया डाइल हूँ इणो पत्ता भी नहीं था कि मैंने ऊनका रिस्ट्रेशन की है विधर्शन के अले शुब्र कि टृइरP जली से संधीक सागे संडीब कर दे थैए जल् aquell टेरिका सीशला हुआ थेश्ज हूँ कुद गिया विच्छ 2 लोना Counter 21st जिएगा अब state 2 एिऌर कि अशया नें नंगे जिए समने गार्राइ में गांदी नम काज से हुँ एक डाल मिना दो स्टे आकाष मैं असच फ्राइप में अक्टिंग कर अचता हुआ एक और एक और सब्सेंशी, एक्षिन बोलना एक्षन जो? यह त beto यहार मैं जोने का मा के जनेका कम, एक्षप्रेशन देखना वो जाने वाली क्यों जो जाना जोना वजुख बाद है रवी से पाइक। पाइक। पॉर्ड ये पाइक भोल्दिया जए है अब आपकान आ खाब अरह आपारे लाल बताको पीलो बताको एक तम सिर्यस पाइक। काभरजीतर बताक। थाड़ो बताक। अस्ता हस्ता . . . . . . क्पेरो! क्पेरो! आप दो! आप दोएगा!!! ताइम आप बटाकू ताइम आप बटाकू बहुत बढ़िया मुझे समझ नहीं आया इनोंने क्या गाले कि सुनने नहीं अचा लग रहा था तेकने में भी मज़ा आया क्या मतलब होता है मैंसे बटाकू का? आलू आलू? बस आलू रेड आलू बटाइमगे वाइड आलू कितनी बाराइटी आप के लाइड़ आप लाइड़े नेना नेना बाराएड गाल गाल एक्चली इहां पर आप लोगों को हसाने के लिए स्टैस्पे नहीं आय हूं वजह कोई टाफी नहीं चाहिए मैं दूसरे परपस के साफ से स्टेस्पर हूं वो सर्षारी वाद आप बत मैं जो यहां पर कानिया यू प्लीस हल्प मी जालो लेस्ट के विगांपर इन्हों ने आये यहां पर ट्राई किया मैंना नहीं हुआ अपर आपी तर्ट अच्छा है अभी या या जो प्लीस मैरी मी ओप्लिस्ट गाइज जो प्लीस अजया है अच्छा है मेरा डेमर्स पर एक बार हो सकता है कि मेरी एक बीवी है वह अलड़ी करवा चुकी है दूसरा होने की कोई कुछाइस जाहिए मैं फाइनल कर रहा हुँ एक बार हो जाया उसके बाद हाइनल अज़े अजया है अच्छाब हाग तो बनती ए सद्धीवजी के सद्धा टेले, लेइस बिग ऑइब है प्लाइब झेले, लेइस गिजांग झिए ऐब अवाल अडू आपके साबसे विनर को होने इन चारों में से? वो आपके हिसाप से है, मेरे हिसाप से चारों विनर हैं, चारों विनर है क्योंकि यहाँ पर आ करके यह करना अपने आप में बहुत बड़ी चीज़ है। अब मैं आपको बताता हूँ कि यह जो अभी किया यहाँ पर स्टेज पर, बहले हिन लोगों ने आ करके अपना मजाग उड़ा है, वैसे इनों ने अपना का मेरा जादा मजाग उड़ा दिया, लेकिन यह जो किया, उसका आज के इस सेशन से क्या कनेक्शन है। आप में से कितने लोग हैं, जो हमेशा हर हाल में, चाहिए लाइफ में कुछ भी चल रहा हो, खुश रहना चाहते हैं। हसते खेलते रहना चाहते हैं, महला बिल्कुल बच्चे के जैसे, मस्त रहना चाहते हैं, सब, सब चाहते हैं। इसका सबसे असान रास्ता पता है क्या है? हमें खुद पर हसना सीखना है। यही आज के सेशन का थीम है। क्योंकि दूसरों की वीकनेसे पर हसना, दूसरों के लिया पर हसना यह तो पूरी दुनिया गरती है। मज़ा तब है जब हम खुद की वीकनेसे पर, खुद के लियार पर दिल खोल करके हस सके। बिना किसी जिचक के, बिना किसी डर के, सिर्फ दिखाने के लिए नहीं कि अगर गुरूप में खड़े हैं, दस लोगों के साथ में, और हमारा मजाख उट रहा है, तो मुझे उपर उपर तो हस रहे हैं, अंदर अंदर गालियां दे रहे हैं, बोले बिटा, तु मुझे बोल अंदर यंदर सीरियस हो रहे हैं, तो यह क्या है, और इससे क्या होता है, मैं आपको कोई, theoretically नहीं बता हूँगा, अपना खुद का एक real life example दोंगा, कि मैंने यह चीज कब और कैसे सिखी, जब मैं करीबन आठ या नौ साल का था, तो स्कूल में अपने फ्रेंड्स के साथ मे पकड़ाई खेल रहा था, बागते बागते में अपने स्कूल के स्टेज पे चड़ गया, स्टेज पे गया और वहां से जा करके मैंने छलांग लगा थी, नीचे कुदा मैंने देखा नहीं था, वहां पर एक कांच की तूटी भी बॉटल पड़ी थी, और वो बॉटल, वो कांच मेरे हाथ में यहां पे गुजगया, आर पार हो गया, जिसके बाद से, जो हुआ सो हुआ, लेकिन उसके बाद से मेरे यहां की एक नर्व पूरी तरह से डेट होगी, और एक वो दिन है, एक आज का दिन है, मेरी जो उंगली है, यह मुर्ती नहीं है, आप में से भी श कि मेरे जो स्कूल का गुरूप था, दोस्त है, उनको तो कोई टॉपिक चाहिया होता है, नो मुर्गा चाहिया होता है, स्कूल में यह होता है सबके साथ में, स्कूल कॉलेज में, कि ए गुरूप बना हुआ है, एक को मुर्गा बना लिया, और सब उसके पीछे पड़े तो इसे तरह तरह की चीज़े होती थी एक आपने वह कहावत सुनी होगी कि जब भी सीधी उंगली से ना निकल रहा हो तो उंगली करनी पड़ती है तो गुरुप में जब खड़े होते थे तो सब आपस में पूछते थे कहते तो यार यह संदीप क्या करेगा घी कैसे निकाल कि आपक के बारे में बात हो रही है और सब का हसने का मन कर रहा है तो गुम फिर के फिर मेरी उंगली पर आएंते थे तो उस टाइम पर क्या होता था तक मुझे बहुत गुस्सा आता था जब भी कोई मेरा इस तरीके से मजाक उड़ाता था बाहर बार से में दिखाने के लि स्टांडर पुश्ते मेरी जो फ्रस्ट्रेशन है वो दो चीजों को ले कर बढ़ गई एक यह जो लोग मेरा मजा कोड़ा थे उनसे रलेटे जो वी मेरे दोस्ते तो काल्ड दोस्त है कि दूसरी मेरी फ्रस्ट्रेशन बढ़ गई बगवान से कि अपने मेरे सात्म इसा क्यो चर्वे संफिया प्लाइयों घृती होजि Ding वाम नहीं होती है और मेरी ऋखली यहां पर इस तरहे के से नहीं होई तो मिरे को अंदर यांदर स्ट्रेशन ओगाई कि या काश मेरे साथ में यह इन तरीके से चल नहीं सकता था मैं मैं कॉलेज में दो साल रहा हुगा और नहीं कभी भी उस बंदे को इतना सभी प nou किसी नहीं जेका मनौ रहे deserves और उसकी क्वालिटी क्या थी, जो मैंने लाइफ में पहली बार ऐसा एक बंदा देखा था, पहली बार, कि वो खुद की वीकनेस का, खुद की कमियों का, खुल करके मजाग उडाता था, और लोगों को जहां पर उसके उपर तरस आता था, उसको नहीं आता था, अपने उपर बार तरस, ऊपना मजाग उडाता, और सब हसते, और सब उसको प्यार गरते, इस चीज को जो उस बंदे के अंधर थी, मैंने कहा कि नहीं, मुझे एसा ही बनना है, मुझे इस चीज़ को सीखना है कि खुद पर कैसे हासा जाता है, और इसको मैंने प्राक्टिस करना शूरू बाला ठार पेपने कोशिच कर रहा ते है할 जो शीज को स्थीज कर था कुछ महिने बाद में असीज में पॉफेक्ट अब फिर मुझे बिल्कौल भी मुझे इस जजख नहीं होती लेकिन जो कॉलेज वाला संदीब था, जो सीख गया था अपने उपर हसना, उसमें बड़ा इंजोई किया, उसके लिए उसके लिए मज़ा था, मस्ती थी, आप में से कितने लिए बस में ट्राइवल करते हैं, भरी बस में, जिन्हों अच्छे से ट्राइवल किया है, या पहल और ज्याता लोगों ने डियोडरेन नहीं लगाया होता, आप लोगों नहीं शायरी ये प्रॉब्लम पेस करी होगी, तो हुआ क्या, कि मैं इसी बस में ट्राइवल कर रहा, बस पूरी भरी होई, और मुझे एक बढ़ी अच्छी खुश्बू आई, मैंने का यार, यह क्या जाननुम में जननत दिख रही है, क्या है यह, मैं मतलब उस में खो गया उस खुश्बू में, और मैंने अपने दोनों तरफ देखा, मैंने कहां से आ रही है, तो मैंने इधर देखा, इधर से नहीं थी, उधर देखा, तो मेरे पीछे, लेफ साइड में एक लड़की और यह स्माइल उस लड़की को देख करके नहीं आई थी, क्योंकि आप लोगो बैक्राउंड पता है, उसको नहीं बता था, यह स्माइल आई थी उसके पर्फ्यूम की वज़े से, कि मैंने देखा और मैंने खा और कितना अच्छा पर्यूम है, तो हल्की सी स्माइल लेकिन उस लड़की को यह डवट हो गया, कि मैं उसको छेड रहा हूँ, उसमें लाइन मार रहा हूँ, और वो बिल्कुल गुस्से से मेरे को घूरने लग गई, महला उसमें गुस्से वाली मेरे को लुक दी, और मैंने फटा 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 अपना मूनी चे कर लिया, मैंने गा अपनी जेब में हाथ डाला रुमाल निकाल लेके ले, अध्यान से देखो मेरा हाथ कैसा है, कि मैं आपको बता चुका हूँ कि मेरी उंगली मुड़ती नहीं है, तो मैं गया, मैंने जा करके अपनी जेब में हाथ डाला, रुमाल निकाला, और जब रुमाल निकाल रहा था तो वो उंगली जागर गर के उस लड़की पेर पेट अचौगई उसके पेर पेट अचौगई आप ने कहावत सुनी होगी कंगाली में आटा गीला दिल्कुल ऐसे ही कुछ पेर साथ में हुआ कि पहले ही मेरी पिटने वाली प्रॉली प्रॉल्ट थी और ऊपर से वो उगली जा करके उसकी पेरबे टच होगे, मैं रुमाल लेकर करके चुपचाप अपने फेस पे आया, और मेरी हालत खरा, मैं मनी मन सोच रा, मैंने का भाई, अब क्या करूँ, दो अप्शन्स है मेरे पास में, एक तो यह है कि पलट करके इसको पड़ा-पड़ से सौरी ब करके अच्छा मेरे को उगली मारी, तूने मारी, तो मैंने का भाई, तो मैं दूसरा अप्शन मेरे पास में यह था कि मैं चुप रहा हूं, अराम से देखता रहूं, मूह नीचे करके, ऐसे रियाक्त करूँ जैसे कुछ हुआ ही नहीं है, तो मैं सोच ही रा था, इन दो करके देखा, और उस लड़की के साथ में लड़का खड़ा हुआ था, बोड़ी बिल्डर टाइप का, अभी मुझे याद उसने ब्लड रेड कलर की टाइट फिट पहनी हुए थी, और उसकी जो डोले थे, मनला कि उसकी बाइसेप्स, वो अल्मोस उस टीशिट को फाड़न मैं तुझे बता हूँ, हाँ जी, एक तो मुझे पहले देख करके हस्ता है, उसके बाद मैं टच करता है, और फिर पलट करके कहता है, हाँ जी, तो उल्टा पड़ गया मेरे उपर, मदल जैसी मैंने उसको बोला, फिर मैंने उसको सज़ाए, मैंने का जी, I am very very sorry, अब मैं आ मैं बता हूँ उसका क्या था, पर उसने बड़ा साई डायलोग बोला, काता है, हो एरो, मैं का हाँ जी, और क्या बनूँ, का हाँ जी, काता है, मेरा हाथ दिख रहा है, ये भी अगर एक बाद पढ़ना शुरू हो जाएना तो रुपता नहीं है, जैसे तिरी उंगली मूरत ही नहीं है, तो मैंने का भाई, आज तो तू गया, आज तो पिटाई होनी पकी है, फिर उसके बाद में मैंने, जितनी मैं कोशिश करता चला जा रहा था, उतनी गड़बड होती जली आ रही थी, और ऐसे में गड़बड क्या होती है, कि यहां तक तो ठीक था, मतलब यह ज मैंने को तयार नहीं, मतलब किसी को पता ही नहीं कि हुआ क्या है, और वहाँ पर पीछे एक मूछो वाले अंकल खड़े थे, वो बोलते है, कहते है, ओ शरम नहीं आती तरको तू लड़की को छेड़ता है, भरी बस में लड़की को छेड़ रहा है, मैं पल्टा मैंने उनके हाथ चोड़े, मैं अंकल जी आज तक मैंने अपनी गर्फरिंड को नहीं छेडा, मैंनकी गर्फरिंड को क्या चेड़ा है, वनला मैं सम्हाने की कोषिच करा हूं, मैंने का इव बदेखो तो सही, देखो तो सही, घंधे गंधे इशारे करता है, धाँ, चल साहीडो, बनला क कोई भी अपनी waif की फ्रस्तेशन अपनी जॉब की फ्रस्तेशन आ करके मेरे निखाल रहे कि ले यह दक्के देते तो क मुझे फड़े और कब मैं बस की आगे तक पहienza कब चन्डक्टर ने बस रोकी मुझे पता ही निलगा मुझे पता ही निलगा जब कुछ अपने आप हो गया दक्याके खाते खाते गाते घर बीच रास्ते में मुझे बस से निकाल दी दिए इनफ़क मेरा जो कॉलिए घसा वह दुष्प आफ एग हम्झे मिरए梦 उत्रा हो और उतर करके अगर वो पेले वाला संदीप उता हूँ श्कूल टांग या करता हो रोता उ जा करके ऑफ़ान को बें है बगवान तुने मेरे साथ में क्या किया मेरी तो कोई गल्ती भी नहीं थी ऐसी पिढ़ गया ऐसी मेरे कपड़े फट गए ऐसी यह सब हो गया यही करता और डूसरी चीज क्या करता इस इस एक्सपीरियंस को यह जो हुआ मेरे साथ में इसको एक बयानक सपना समझ करके भूलने की कोशिश करता है यह भूल जाओ और मज़े की बात पता है क्या है आप जितना भी किसी चीज को भूलने की कोशिश करते हो वो चीज उतनी ही याद आती है वह आप लोगे साथ ऐसा जितनी कोशिश करता हूँ अंदर ही अंदर मेरे रह जाता है मैं भार मी आपाता है तोभी लेकिन ये था पहले वाला संदीब मतलब कि वो स्कूल वाला संदीब जो अपने कॉलिज के फ्रेंड से नहीं मिला था लेकिन वो मर चुका था अब था ये college वाला संदी मैंने क्या किया महां से उतरा मैंने का यार बैग तो अंदर रहे गया है लेकिन दुबारा पिटने की मेरी हिम्मत नहीं थी तो मैंने का आप दुबारा जाना तो बस के अंदर ठीक नहीं है साइड में आया और बार बार सोच रहा मैंने का यार मैंने सौरी क्यों नहीं बोला और अपने घर गया वहाँ जा करके अपनी सिस्टर को एक किस्सा सुनाया मैं गा देख भई मेरे साथ में ऐसे चीजे होई है सिस्टर भी बहुत है तो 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 बिल्कुली बेवकूफ है बिल्कुली पागल है क्या ज़र होती ये सब गयर नहीं कि मैंने किया थोड़े वैसे हो गया कि मैं क्या करूँ उसके बाद में अपने उन स्कूल फ्रेंड्स के पास में गया वो ही जो मेरा बहुत मजाग उड़ाते थे उनके बास में गया उनको भी जा करके अपने पूरा किस्सा सुना दी अब वो भी बाद असे कहते हमने सही नाम रखा था तेरा उंगली देख उंगली करी दीना तुले अब तु बहास नहीं आया फंगे लेह लिए ना मैंने गया करूँ मैं ऐसा ही हूँ तो अब फर क्या था क्योंकि मैं खुद के हसना सीख चुगा था उस समय नहीं आता था तो अब वो लोग जैसे ही मेरा मजा कुडा थे प्ले वो मुझे एक Бोलते मैं उनको दो बोलता अब वो मुझे एक बोलते मैं खुद के बारे में एक चीज और आट करते था वो कहते हैं हावे उंगली मैंने कहा है यार तुम सही गया रहे हो सही नाम रखा है तुमने मेरा मैं हूँ ही बेवकुफ मैं हूँ ही पाविल तो ये करते-करते हुआ क्या मजे की बात मेरे को अभी वियाद है उन में से एक लड़का जो मेरा सबसे आदा मजाख उड़ाता था सूल टाइम में उसने बोला जब ऐसे कुछ देर तक ये चलता रहा उसने बोला कहता भाई संदीब तू बिल्कुल बदल गया है तू तो बिल्कुल ही बदल गया है और उसकी जो टोन थी ना बोलने की वो खुशी वाली टोन नहीं थी वो जना स्टेट ऑफ शॉक वो सद्मे में था कि भाई यह हुआ क्या इस लड़के को वो सद्मे में था क्यों कि उसकी पावर उसके हाथ से चली गई थी सोचो किसी के हाथ में बहुत ज़्यादा पावर हो और वो एकदम से चली जाए रातो रात क्या होगा वो कैसे रियाक करेगा वो शौक में आ जाएगा ना इसकी पावर थी क्या उसकी पावर थी मेरा गुस्सा मुझे गुस्टा आता था और वो मुझे गुस्टा दिलाता था मैं चिड़ता था वो मुझे चिड़ाता था मैंने चिड़ना बंद कर दिया अब वो किसको चिड़ाएगा सोचो उसकी पावर गाया उसके जोक्स फेल पूरी तरह से फेल किस तरह से अगर हम अपने अंदर एक इतना छोटा सा चेंग लेकर के आ जाए तो किस तरह से हमारी लाइफ एक बिल्कुली अलग डिरेक्शन पे निकल जाती है सुचो मेरे अंदर का गुसा मर गया फ्रस्ट्रेशन गायब हो गई दुख गायब हो गया कि अब मुझे हसने के लिए किसी और की जरुवत नहीं थी टीवी देखने की जरुवत नहीं थी खुद के ओपर अकेले में बैट कर गया हस सकता था कितना कुछ मिल गया चूटी सी च गया है कि आज मुझे अच्छे तरीके से समझ आ चुका है कि मैं चाहे कैसा भी जो क्रेक करूं यहां पर ₹ अच्छा हो या बुरा हो एक चीज गैरेंटीड है आप लोगों ने हसना ही हसना है हसना ही हसना है गेरेंटीड हसना है और यह मेरा कोई ओवर कॉंफिडेंस नहीं है जो किसी तब भी आप हसोगे, फर्गी है कि आप मनी मन मेरे जोक के उपर नहीं मुझ पर हसोगे, कि कितना बेवकूफ आदगी, यह तो पागल है फिलकुली, मनी मन आप हसे ना, तो हुआ वो जो मैं चाहता था, मेरा मकसद क्या था, मेरा मकसद क्या था, यह नहीं था कि आप मेरे जोक के उपर हसो, यह था कि आपकी जिंदगी में थोड़ी सी खुशी आ जाए, बस, अब इससे क्या फर्क पड़ता है कि आप मेरे जोक के उपर हसो या मुझ पर हसो, क्या फर्क पड़ता है, या मेरे देवकूफियों पर हसो, या मेरे failures पहसो, या मेरी weaknesses पहसो. होता क्या है, जब हम धीरे धीरे इस राष्टे पह चलते हैं, तो गो दिन दूर नहीं है, जब सिर्फ हम अपनी छोटी छोटी weaknesses का मजाख नहीं उडाते हैं, बल्कि बड़े से बड़े failure का भी मजाख नहीं उडाते हैं. बड़े से बड़े failure का. सोचो ये क्या है? एक problem है जिसके बारे में मैंने अपने last life changing seminar में बात करी थी, one of the biggest fears in the world. मला इस दुनिया में जितने भी डर हैं आपकी लाइफ में, उन में से सबसे बड़े डरों में से एक, वो था, सबसे बड़ा रोग, आप में से इतने सारे लोग यहां पर बैठे होए हैं, और मैं guarantee के साथ कह सकता हूँ, कि जो आप कर सकते हैं, मलाब कि जो आपका potential है, आपको पता है अंदर से कि मैं यह कर सकता हूँ, आप करना चाहते हैं, फिर भी नहीं कर रहे हैं, क्यों? क्योंकि अंदर ही अंदर, बहुत गहराई में, excuses दे रहे हो कि मैं इस वज़े से नहीं कर रहा है, उस वज़े से नहीं कर रहा, reason कुछ और है, reason क्या है, कि अंदर ही अंदर कही नहीं डर बैठा हुआ है, कि यार मैं successful हो गया तो बढ़िया है, अगर fail हो गया, तो मेरा कितना मजाग उड़ेगा, यह आता है अंदर से, यह डर हमको आगे बढ़ने से रोकता है, सब को रोकता है, किसी के अंदर कम है, किसी के अंदर ज्यादा है, सब के अंदर होता है यह डर, तो धीरे-धीरे अगर आपने इसको प्राक्टिस करना शुरू किया, अपने उपर हसना शुरू किया, तो वो दिन दूर नहीं है भाईया, जब यह पूरी तरह से आपके अंदर से निकल जाएगा, आपको रत्ती बर भी फर्क नहीं पड़ेगा, कि बोलोग आपके बारे में, क्या सोचते हैं, क्या बोलते हैं, क्या कहते हैं, जिसका जो काम है उसमें वो ही करना है, आप कुछ अच्छे से अच्छा भी करनो ना, लाइफ में, आप जा करके, हिमाले के उपर जा करके, जंडे गार तो माउंट इवरेस के उपर, तब भी जिसने आपके उपर हसना है, वो हसेगा, वो कहेगा, देखो पागल है, कहां पहुच गया, तो जिसने मजाग उड़ाना है, जिसका बेसिक नेचर है, नेगिटिव चीजों को देखने का, वो नेगिटिव भी देखेगा, भाई, तो फर्क क्या पढ़ता है, और ये एक छोटी सी क्वालिटी है, जो आप उन सब लोगों में देखोंगे, इस पूरे दुनिया में, जो भी लोग अपनी जिन्दगी को खुल करके जी रहे हैं, जाए कोई भी हो, उन्हें इतना सा भी फर्क नहीं पढ़ता, कि दुनिया उनके बारे में क्या सोचती है, क्या बोलती है, इस नोट मेक एनी डिफरेंस तो तो जीना है, खुल के जीना है, और खुद पर हसना है, खुद का मजाग उड़ाने से कभी भी पीछे नहीं हटना है, उनके अज्चब का खुड़ाना आ गया, खुद की बेवकुफियों का, हुद की कमियों का, खुद के फेलियर्स का, तो धीरे धीरे, यह जो सक्सैस है न? सक्सैस जो यहम को मिलती है, हम उचल भी मजाग उड़ा प्लें है, अपनी सक्सैस नहीं है, और की success का तो दुनिया मजाग उड़ाती है कि अपने पडोसी के बास में अपने से बड़ी गड़ी आ गए ज़रूर कोई गलत काम कर रहा है ज़रूर कोई गड़बड काम कर रहा है होता है खुद की success का और देखो इससे क्या होगा मैंने आज तक अपने सेशन में इस टॉपिक को बहुत ज़्यादा टच किया है कि successful होने के लिए आपको क्या करना है लेकि मैंने इस टॉपिक को टच नहीं किया कि successful होने के बाद क्या करना है लेकि जहां आप successful हुए जहां आप successful हुए, आपके पास में आपकी field में आपका नाम हुआ, आपके पास में पैसा आया, आपके पास में power आई, तो आप चाहो ना चाहो, उस success ने आपके दिमाग पर चड़ना ही चड़ना है, guaranteed चड़ना है, आपके अंदर एहंकार आना ही आना है, आपकी ego ने बढ़न नहीं बढ़ना है और जिसके अंदर एंकार आया जिसके अंदर इगो आई वो अंदा कड़ गया जो भी अकड़ा समझो वो मर गया क्या होता है ऐसे लोगों के साथ में उनके अंदर का बच्चा मर जाता है जहां ये सक्सेस जब तक कि ये हमारे पैर की जुती पे है तब तक ठीक है जहां ये सर पे चड़ी गड़वर चुरूँ आप खुल करके वो करी नहीं पाऊगे जो आप करना चाहते है इगो बढ़ती चली जाएगी अगड़ बढ़ती चली जाएगी पता कैसे लगेगा आपको ये चीज हो रही है जब भी जिंदगी में हसी छिंज जाएं सीरेस हो जाओ माथे पर सलवटे पढ़नी शुरू हो जाएं अकड़ जाओ हमेशा अकड़े अकड़े रहो तो समझ जाओ गलट ट्र होना है जो काम मैं कर रहा हूँ उसको पूरी मांदारी से करना है नाम का क्या है नाम और बदनाम में किती देर का फरक है कुछ सेकंट का तो इस चीज को ले करके क्यो सीरेस होना है सक्सेस को ले करके क्यो सीरेस होना है पैसे को ले करके क्यो सीरेस होना है इन सब चीजों को लिल्किल वैसे ही रहना है कुछ भी हो जाए कितना भी उपर लेवल पर पहुंजाओ विल्कुल वैसा ही रहना है जैसा अब तब थे जब आपने अपने करियर की शुरुवाद करी थी चोटे से बच्चे थे दिल में वो बच्चा मरना नहीं चाहिए, भागना है, उठना है, गिरना है, फिर चलना है, फिर असना है, खिल-खिलाना है, रोना है, जो मन कर रहा है अंदर से वो करते चले जाना है, मनलब कि दिमाग होना चाहिए बुद्ध के जैसा, और दिल होना चाहिए एक छोटे से ब